जैसा कि हम सब जानते हैं कि अभी एक टॉपिक ट्रेंड कर रहा है हमारी कंट्री में, मीडिया में और न्यूज़ में डिबेट्स हो रहे हैं इस टॉपिक पर, और एक बॉलीवुड फिल्म रिलीज हो रही है इसी टॉपिक पर, और वो टॉपिक है 72 हूर का टॉपिक। मुझे बहुत ताज्जुब है कि ये टॉपिक इस तरह से डिस्कस किया जा रहा है। तो आइए हम आज के स्ट्रीम में देखेंगे कि क्या चीज है, क्या ये एक जुल्म है औरतों के ऊपर जैसे कि कहा जा रहा है, और जो थीम है जो बताई जा रही है इसके अंदर सही बात क्या है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बलून में से हवा निकालना चाहता हूं। जो बलून है जिसके अंदर कहा जा रहा है कि आतंकवाद जो लोग करते हैं, आतंकवादियों को 72 हूर मिलेगी, तो हम कहते हैं साबित करो इस बात को कि आतंकवादी को 72 हूर मिलेगी, इस बात को साबित करो आप। कोई प्रूफ नहीं है, इसका कोई प्रूफ नहीं है। सही बात तो यह है कि कुरान और हदीस में जो हूर मिलने का जिक्र है वो किसके लिए है? वो नेक लोगों के लिए है, जो नेकी करेंगे, ईमान के साथ अमल करेंगे, अच्छे काम करेंगे, जन्नत जाएंगे, ऐसे लोगों को हूर मिलने की बात है। आतंकवादी को हूर मिलना तो दूर की बात। कुरान की आयत आप पढ़ सकते हैं, सूरा 28 आयत नंबर 83 में अल्लाह ने फरमाया, तिलका दारुल आखिरतु नजलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्द वला फसादा, कि ये जो आखिरत का घर है यानी जन्नत, हमने उन लोगों के लिए बनाया है जो जमीन में बड़प्पन नहीं चाहते, ना जमीन में फसाद चाहते। आतंकवाद क्या है? फसाद। जो फसाद आतंकवाद चाहते हैं उनके लिए जन्नत है ही नहीं, हूर मिलना दूर की बात, उनके लिए जन्नत ही नहीं है। आप ये दो हदीसें देखिए, सही बुखारी की और सुनन नसाई की। पहली हदीस में आता है मन कतला मुआहदन, जो एक ऐसे शख्स का कत्ल करता है जो मुआहद है यानी मुसलमानों की जिसके साथ ट्रीटी है। और अगली हदीस में आता है मन कतला रजुलन मिन अहले ज़िम्मा, जो एक नॉन मुस्लिम को का कत्ल करता है जो मुस्लिम कंट्री में रहता है। यानी कि ये दो के अंदर नॉन मुस्लिम्स की बात हो रही है, मैं एक मिसाल के तौर पर आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो क्या दिया हुआ है, लम यरा राइहतल जन्ना, उसे जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी, और जन्नत की खुशबू तो इस, इस फासले से मिलती है। तो यहां पर वो बलून की में से हवा निकल जाती है। कौन सा बलून? जो प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जो आतंकवादी को हूर मिलेगी, आतंकवादी को 72 हूर मिलेगी, आतंकवादी को जन्नत ही नहीं मिलेगी, जन्नत की खुशबू ही नहीं मिलेगी। जन्नत का घर उन लोगों के लिए है ही नहीं जो जमीन में फसाद फैलाते हैं, फसाद फैलाने वालों के लिए नहीं, आतंकवादियों के लिए नहीं है। जन्नत का घर किसके लिए? नेक लोगों के लिए। तो यहां पर वो बलून से हमने बलून से निकालने के बाद जाहिर सी बात है कुरान के अंदर जो एक जान की कीमत बताई गई है सूरह मायदा सूरह 5 वर्स 32 में, मन कतल नफ्सन बिगैरी नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्द फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ, जिसने एक मासूम जान का कत्ल किया, तो आगे इस आयत का मफहूम बता रहा हूं, ऐसा है जैसे कि सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। तो ये असल बात यही है, हाँ असल बात यही है।